Milkha Singh, जिन्हें द फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है, मिल्खा सिंह का जन्म 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को गोविंदपुरा, पाकिस्तान में हुआ था। एक भारतीय ट्रैक और फील्ड एथलीट थे, जिन्होंने 1950 और 1960 के दशक के दौरान दौड़ में अपनी उपलब्धियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त थी। वह एशियाई खेलों के साथ साथ राष्ट्रमंडल खेलों में 400 मीटर में स्वर्ण पदक जीतने वाले उस समय के एकमात्र एथलीट हैं। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन और उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों में भी भारत के लिए स्वर्ण पदक जीते और टोक्यो के उन्नीस सौ चौंसठ के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया। उनकी खेल उपलब्धियों के सम्मान में उन्हें भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया गया। जिस दौड़ के लिए सबसे ज्यादा सिंह को याद किया जाता गया, वह उन्नीस सौ साठ के ओलंपिक खेलों में चार सौ मीटर फाइनल में उनका चौथा स्थान था, जिसे में उन्होंने पसंदीदा में से एक के रूप में प्रवेश किया था। उस दौड़ में कई रिकॉर्ड तोड़े गए, जिसके लिए फोटो फिनिश की आवश्यकता थी और अमेरिकी ओटिस डेविस को जर्मन कार्ल कार्फमैन पर एक सेकेंड के सौवें हिस्से से विजेता घोषित किया गया। सिंह का पैंतालीस दशमलव तीन सेकंड का चौथा स्थान लगभग चालीस वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय रिकॉर्ड था। शुरुआत से ही भारत के विभाजन के दौरान उन्हें अनाथ या विस्थापित होता देखा गया है। सिंह अपने देश में खेल आइकन बन गए हैं। दो हज़ार आठ में पत्रकार रोहित बृजनाथ ने सिंह को अब तक का सबसे बेहतर एथलीट बताया है। मिल्खा सिंह अठारह जून दो हज़ार इक्कीस को कोविड उन्नीस की जटिलताओं के चलते इस दुनिया को अलविदा कह गए।